हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल JAIRAS पर। आज हम डिस्कशन करेंगे साहित्योत्सव 2022 पर, ग्लोबल सेंटर फॉर ट्रेडिशनल पर और राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय पर। तो हम आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप JAIRAS को ज्वाइन करिएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं क्या है साहित्योत्सव 2022। भारत का सबसे समावेशी साहित्य उत्सव साहित्योत्सव 10 से 15 मार्च 2022 तक नई दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। फेस्टिवल ऑफ लेटर्स 2022 भारत की आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में आयोजित समारोह का एक हिस्सा होगा। इस कार्यक्रम का विषय स्वतंत्रता या स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ा होगा। महोत्सव में भारत के स्वाधीनता आंदोलन से संबंधित पुस्तकों और आज़ादी का अमृत महोत्सव से संबंधित अन्य सामग्रियों को प्रदर्शित करने के लिए एक विशेष कोना है। इस प्रदर्शनी में अकादमी की उपलब्धियों के साथ साथ पिछले वर्ष की महत्वपूर्ण घटनाओं पर प्रकाश डाला जा रहा है। अकादमी द्वारा मान्यता प्राप्त 24 भारतीय भाषाओं का प्रतिनिधित्व 26 युवा लेखक करेंगे, जो the rise of young India कार्यक्रम में भाग लेंगे। भारतीय भाषाओं में प्रकाशन पर पैनल चर्चा में कई भारतीय भाषाओं का प्रतिनिधित्व करने वाले प्रसिद्ध प्रकाशक और लेखक शामिल होंगे। इस महोत्सव के सभी दिनों में अकादमी की पुस्तक प्रदर्शनी भी लगेगी। महोत्सव में 24 पुरस्कार विजेताओं को प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। सभी 24 पुरस्कार विजेताओं के साथ राइटर्स मीट का भी आयोजन किया गया है। साहित्योत्सव में ट्रांसजेंडर कवि सम्मेलन होगा। 13 मार्च को अकादमी सभागार भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन पर साहित्य के प्रभाव पर 3 दिवसीय राष्ट्रीय संगोष्ठी संगोष्ठी की मेजबानी करेगा। 15 मार्च को पूर्वोत्तर north eastern and northern writers meet होगी और 15 मार्च को ही साहित्य और महिला सशक्तिकरण पर एक संगोष्ठी भी आयोजित की जाएगी। क्या है साहित्य अकादमी, चलिए देखते हैं। साहित्य अकादमी भारतीय भाषाओं में साहित्य को बढ़ावा देने के लिए समर्पित एक संगठन है। इसकी स्थापना 12 मार्च 1954 को हुई थी और इसका मुख्यालय रविंद्र भवन दिल्ली में है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय भवन राष्ट्र को समर्पित।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात की राजधानी गांधीनगर में राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय के नए भवन को राष्ट्र को समर्पित किया है। राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय की स्थापना से देश की सुरक्षा और रक्षा के क्षेत्र में परिवर्तन होगा। यह विश्वविद्यालय उद्योग से ज्ञान और संसाधनों का लाभ उठाकर निजी क्षेत्र के साथ तालमेल विकसित करेगा और पुलिस और सुरक्षा से संबंधित विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्टता केंद्र की भी स्थापित करेगा। सरकार ने 2010 में गुजरात सरकार द्वारा स्थापित रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय को अपग्रेड करके राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय नाम से एक राष्ट्रीय पुलिस विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। यह विश्वविद्यालय जो राष्ट्रीय महत्व का संस्थान है, 1 अक्टूबर 2020 से शुरू हुआ था। राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय की स्थापना पुलिस, अपराध संबंधी न्याय और सुधारात्मक प्रशासन के विभिन्न अंगों में उच्च गुणवत्ता वाले प्रशिक्षित मानव शक्ति की आवश्यकता को पूरा करने के लिए की गई थी। गुजरात दुनिया का पहला राज्य है जहां राष्ट्रीय फोरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय और राष्ट्रीय बाल विश्वविद्यालय है। राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय पुलिस विज्ञान और प्रबंधन, आपराधिक कानून और न्याय, साइबर मनोविज्ञान, सूचना प्रौद्योगिकी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और साइबर सुरक्षा, अपराध जांच, रणनीतिक भाषाओं, आंतरिक रक्षा और रणनीति, शारीरिक शिक्षा और खेल, तटीय और समुद्री सुरक्षा जैसे पुलिस और आंतरिक सुरक्षा के विभिन्न क्षेत्रों में डिप्लोमा से डॉक्टरेट स्तर तक शैक्षणिक पाठ्यक्रम प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट है global centre for traditional medicine. चलिए देखते हैं इसको कहाँ बनाया जा रहा है। भारत सरकार एवं विश्व स्वास्थ्य संगठन के बीच हुए एक समझौते के तहत गुजरात के जामनगर में WHO global centre for traditional medicine की स्थापना की जाएगी। इसे आयुष मंत्रालय के तहत स्थापित किया जाएगा। इस केंद्र की भूमिका आयुष प्रणालियों को दुनिया भर में स्थापित करने के साथ ही पारंपरिक चिकित्सा से संबंधित वैश्विक स्वास्थ्य मामलों में नेतृत्व प्रदान करने की होगी। यह विश्व में पारंपरिक चिकित्सा के लिए पहला और एकमात्र वैश्विक आउटपोस्ट केंद्र होगा। इसका उद्देश्य पारंपरिक चिकित्सा को वैश्विक कल्याण के लिए उपयोगी बनाना, साक्ष्य आधारित अनुसंधान, प्रशिक्षण तथा जागरूकता केंद्र विकसित करना है और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए व्यापक दृष्टिकोण प्रस्तुत करना है। इसकी स्थापना के लिए गतिविधियों के समन्वय, निष्पादन एवं निगरानी हेतु एक संयुक्त कार्य बल का गठन किया गया है। ज्ञातव्य है कि इसकी स्थापना की घोषणा 13 नवंबर 2020 को पांचवें आयुर्वेद दिवस के अवसर पर की गई थी।
अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप JAIRAS को ज्वाइन कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।